माता लच्मी का पूजन करते हो दिपावली पर ऐसा कोई घर नहीं सनातन धर्म में ऐसा कोई घर नहीं जहां माता लच्मी का पूजन नहीं होता दिपावली पर 31 अक्टुम्बर को जब आप मा लच्मी का पूजन करोगे माता लच्मी की जब पूजन करो जैसे आपके पूजन होती है जैसे आपके पूर्वच करते आए जैसे आपके घर के ब्रहामन देउता जैसे आपके नगर के ब्रहामन देउता जिस बावु से पूजन कराते हो ब्रहामन पूजन कराने आते हो तो ठीक ना आते हो तो आपके घर में आप स्वयम जैसे मातालच्मी का पूजन करते हो वैसे करो पर दो दिन जो आपने धन तेरस पर जो सिक्का रखा है थाली में वैसा की वैसा ही सिक्का आपने रूप 14 के दिन थाली में रखा है वही की वही थाली दीपावली के दिन भी पूजन में जैसी आप पूजन जमाते ह वैसे की वैसे ही जमाव, जैसे करते हो वैसे की वैसे ही करो, पर साथ में वो पूजन की थाली एक पाटे पर लाल वस्तर बिछा कर, चोक पूर कर, बड़े प्रेम से अंद का दाना रख कर, वो थाली बापिस रख, बापिस रख, और दीपा वली के दिन भी वैसे की वैसे ही पूजन करना है, आप अपनी पूजन जैसे करते हो ऐसा करो, पर साथ में वही कंकु, चावल, रोली, मोली, हल्दी, साथ, चड़ा कर भगवान को बड़े प्रेम से जो सिक्के रखे हैं, उन सिक्कों की पूजन वैसी की वैसी करना है, जो दो दिन से आप करते हैं, बस इतना याद रखें, कि दीपावली के दिन जो आप लच्मी का पूजन करें, उसमें लच्मी जी के सीधे हाथ की और घी का अखंड दीप, लंबी बत्ती का, और लच्मी जी के उल्टे हाथ की तरफ तेल का, लंबी बत्ती का, अखंड दीप, जलागा, अखंड दीप, मतल लच्म लच्मी जी के उल्टे हाथ पर कायका दिया आएगा जम के बोलो तेल का लंबी बाती का और सीधे हाथ पर कायका आएगा घी का दिया दोनों दीप अखंड जलाना है जो रातरी को जलें सुबहा तक वो जलते रहें ऐसा दीप पर ध्यान देना है और माता लच्मी की पूजन क करकर जो सिख्के आपने रखे हैं उस पर पांच या साथ कमल गट्टे हल्दी की गठान अमरबिल के तुकड़े पर इस पूजन में आपको हरी मूँ खड़ी जो मूँ गाती हरी उसको भी थोड़ा सा समर्पित करना है और खड़ा धना और गुड़ की थोड़ी सी डली ये भ पीले कलकर भगमन मता लच्मी को समर्पित करना है और मा को बहुग लगाकर बड़े प्रेम से माता की आरती करकर जोली पसार कर प्रणाम करकर जब आप पूजन फूर्ण हो जाए बड़े प्रेम से आनंद से आप लोग भोजन आधिक सब करने के बाद में रातरी का जो समय रहे दीपावली की रातरी का ग्यारा वजे के बाद साड़े ग्यारा से लेकर साड़े बारा के बीच में प्रयास करना कि किसी भी एक व्रक्ष के नीचे या तो पीपल या बेलपत्र या आउला किसी भी एक व्रक्ष के नीचे रातरी के समय पर जाकर एक दीप अवश्य लग अगी का और वापिस लोट कराकर प्रयास करना कि कोई एक सिक्का कोई भी एक रुपिया दो रुपिया कोई भी घर में चारों तरफ घुमाने के बाद वह सिक्का अपनी अलमारी में तिजोरी में या दुकान में जिसमें आप रख सकते हो उसको रखना फिर अगले वर्ष लच्मी पूजन का बस पूजन जैसी करते हैं, आपके जैसे ब्रामन ने बता दिया, जैसे माता पिता ने बता दिया, जैसे पूरवजन ने बता दिया, जैसे घर में करते आयो वेसी की वेसी लच्मी पूजन करो, ज्यादा दोंग प्रपंचे में नहीं पढ़ना, किसी ने क किatchina का वैसा कर Дोना अपने आननद के साथ आप लच्मिक की सा धारेन कुजन जेसे करते आयों बाइसे की वैसे करो बस वो शिक्के की पूजन आपको पाँम्स दिन कुर्ण हो जाएगा फिर पढ़वा के दिन का नियम पिर दूज के दिन का नियम अभियपन का था में सुनेंगे